So hello everyone, welcome to my YouTube channel NEET CUET Chemistry. My name is Yash Jain, आपका Chemistry टीचर। सो मैं नीट के लिए वापस एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो लेके आया हूँ जिसमें हम इनऑर्गेनिक के सारे Important Trends, ठीक है, सारे Important Trends और बहुत ही इंपॉर्टेंट सारे के सारे Exceptions, क्योंकि Exceptions आपके एग्जाम में आने के चांसेस 100% है, क्योंकि Exceptions के अलावा ट्रेंड्स हमको याद होते हैं कि ट्रेंड्स में हमारा जो डाउन द ग्रुप है वो हमारा डिक्रीज होगा, इंक्रीज होगा, लेफ्ट राइट डिक्रीज होगा, इंक्रीज होगा, बट Exceptions में हम तुक्का नहीं लगा सकते, ठीक है। अगर Exception हमको पता होंगे तभी हम जो है करेक्ट ऑप्शन टिक कर सकते हैं, वरना हम टिक नहीं कर पाएंगे। तो Exception आपको पता होनी चाहिए। तो इस क्लास में आपको सारे Important Trends कराऊंगा और सारे Important Exceptions कराऊंगा, जिससे कि आपके 30 मार्क्स, ठीक है, नीट में 30 मार्क्स मतलब 8 क्वेश्चंस आपके सही हो जाएंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, ठीक है, उससे आपके 30 मार्क्स, शॉर्ट शॉर्ट मार्क्स एकदम कंफर्म हो जाएंगे। बिना देरी करे स्टार्ट कर दी वीडियो को, लेट्स बिगिन। तो देखो, सबसे पहले हमको पता चाहिए मेटलॉइड्स कौन कौन से होते हैं, ठीक है। ये पूछा जाता है ऑप्शंस में कि कौन से ऑप्शंस में मेटलॉइड्स है, तो आपको मेटलॉइड्स पता होना चाहिए कि silicon, germanium, arsenic, tellurium, acetylene, polonium और हमारा होगा एंटीमनी। दैट इज सीमा गई, हम याद कैसे रहेंगे तो ऐसे याद रखो, सीमा गई आज तेल आटा पोहा सब्जी लेने, ठीक है, सीमा गई आज तेल आटा पोहा सब्जी लेने, Seema S I G E A S T E A T P O और S B, that is antimony सब्जी लेने। तो ये आपको याद रखना है मेटलॉइड्स, ठीक है। मेटलॉइड्स पूछते हैं, मेटलॉइड्स पूछते हैं एग्जाम में, तो मेटलॉइड्स पता होनी चाहिए कौन कौन से मेटलॉइड्स होते हैं। Then next is ionization enthalpy. हमको पता है आयोनाइजेशन एंथैल्पी क्या होती है, जो इंक्रीज करती है अलॉन्ग द पीरियड और डाउन द ग्रुप डिक्रीज होती है। ये नॉर्मल ट्रेंड है, ये नॉर्मल ट्रेंड है, तो इंक्रीज अलॉन्ग द पीरियड। तो हम देखते हैं सेकंड पीरियड में हमारा क्या होना चाहिए, लिथियम, बेरिलियम, बोरोन। तो बेरिलियम की ज्यादा होती है, वेरी इंपॉर्टेंट, ये Exception है हमारा फर्स्ट। फिर बोरोन की कम होती है, फिर कार्बन की ज्यादा, फिर नाइट्रोजन की ज्यादा, फिर ऑक्सीजन से कम, ऑक्सीजन की कम होती है वापस, नाइट्रोजन की ज्यादा होती है। तो ये Exception है, ये Exception है, दो Exception मिल गए। फिर फ्लोरीन की ज्यादा, फिर नियॉन की ज्यादा। तो आपका, आपका जो ट्रेंड होगा वो क्या हो जाएगा, लिथियम की, फिर बोरोन की, फिर बेरिलियम की ज्यादा, फिर कार्बन, फिर ऑक्सीजन की, फिर नाइट्रोजन की ज्यादा, ठीक है, ऑक्सीजन की कम और नाइट्रोजन की ज्यादा, तो वही लिखा हुआ है, फिर फ्लोरीन और फिर नियॉन। एक रीजन क्या होता है इनके, रीजन देख लो ध्यान से। बी जो होता है उसका लास्ट इलेक्ट्रॉन फिल होता है two S two, two S two में पेनिट्रेशन पावर किसकी ज्यादा है, एस की ज्यादा है, पेनिट्रेशन पावर एस की ज्यादा है, उसके वजह से जो एस होगा वो न्यूक्लियस के ज्यादा पास होगा, न्यूक्लियस के ज्यादा पास होगा तो हमको एनर्जी ज्यादा लगानी पड़ेगी। That's why in case of beryllium we have to give high energy as compare to boron. Boron में क्या है, टू पी वन है। सिमिलरली ऑक्सीजन और नाइट्रोजन में क्या है, यहाँ पर टू पी थ्री है, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पर टू पी फोर है। टू पी थ्री ज्यादा स्टेबल होता है, हाफ फील्ड कॉन्फ़िगरेशन है, तो हाफ फील्ड से हमको टू पी थ्री से टू पी टू में जाने के लिए, हमको टू पी थ्री से टू पी टू में जाने के लिए हमको ज्यादा एनर्जी लगानी पड़ेगी, और यहाँ पे टू पी फोर से टू पी थ्री जाना है, टू पी फोर से टू पी थ्री जाने में हमको एनर्जी कम लगानी पड़ेगी। दैट्स वाई ऑक्सीजन की एनर्जी कम होती है, आयोनाइजेशन एनर्जी, हमको इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए एनर्जी कम देनी पड़ेगी ऑक्सीजन के केस में, और नाइट्रोजन के केस में ज्यादा देनी पड़ेगी। नेक्स्ट इज वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ पे अगर आपको पूछा जाएगी आयोनाइजेशन एनर्जी ऑर्डर बता दो, तो हमको पता है कि जो अलोंग द पीरियड है, मतलब ऐसा सबसे ज्यादा होगा, क्योंकि अलोंग द पीरियड जो है आयोनाइजेशन एनर्जी इंक्रीज होती है, तो ऐसा सबसे ज्यादा और एन की सबसे कम, क्योंकि ये पीरियड की स्टार्टिंग में है। अब बात करते हैं मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम की, तो ध्यान से देख लो यहाँ पे वापस पेनिट्रेशन इफेक्ट लगेगा। ये थ्री एस टू है, लास्ट इलेक्ट्रॉन थ्री एस टू में फिल हो रहा है, यहाँ पे थ्री पी वन में फिल हो रहा है। थ्री एस टू का जो पेनिट्रेशन पावर है वो ज्यादा है, मतलब न्यूक्लियस के ज्यादा पास है, न्यूक्लियस के ज्यादा पास है तो न्यूक्लियस ज्यादा अट्रैक्ट करेगा उन इलेक्ट्रॉन्स को, न्यूक्लियस ज्यादा अट्रैक्ट करेगा उन इलेक्ट्रॉन्स को, तो यहाँ पे एनर्जी हमको ज्यादा लगानी पड़ेगी एज कंपेयर टू एल। तो एल की कम होगी और एमजी की ज्यादा होगी, तो रिटर्न क्या हो जाएगा आपका, आपका ऑर्डर क्या हो जाएगा, सबसे कम एनए की, then aluminium, then magnesium and then silicon. ये वाला क्वेश्चन पूछा जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट, तो ध्यान से करना क्वेश्चन, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपका करेक्ट ऑर्डर होगा ये, ठीक है, आपका करेक्ट ऑर्डर होगा, that is the correct order. चलते नेक्स्ट में ना, अगर हम पी ब्लॉक की बात करें तो पी ब्लॉक में हमको पता है आयोनाइजेशन एनर्जी डिक्रीज होती है डाउन द ग्रुप, ठीक है। तो अगर हम बात करें वेरी इंपॉर्टेंट थर्टीन ग्रुप की, जो बोरोन फैमिली हमारी, तो होना क्या चाहिए, boron then gallium then aluminium then हमारा बोरोन होना चाहिए, फिर एल्यूमिनियम होना चाहिए। बट होता क्या है, बोरोन की ज्यादा होती है, फिर गैलियम की ज्यादा होती है, बोरोन की ज्यादा होती है, फिर गैलियम की, फिर एल्यूमिनियम की होती है, फिर इंडियम और फिर थैलियम की सबसे ज्यादा होती है। देख रहे हो आप क्या ट्रेंड है आपका, थैलियम की सबसे ज्यादा है, क्यों थैलियम की सबसे ज्यादा है, तो बोरोन के बाद थैलियम आ गया, होना चाहिए था थैलियम की सबसे कम होनी चाहिए थी, बट थैलियम की सबसे ज्यादा होती है बोरोन के बाद। होना क्या चाहिए था, थैलियम की सबसे कम और थैलियम की सबसे कम होनी चाहिए थी, बट होता क्या है, बोरोन से ज्यादा थैलियम की होती है, ठीक है, बोरोन की ज्यादा होती है, फिर थैलियम की होती है, मतलब सेकंड नंबर पे थैलियम आ रहा है आपका। रीजन क्या है, because of poor shielding of four F and five D, ठीक है, यहाँ पे फोर एफ आ जाता है क्योंकि आपका थैलियम में फोर एफ भी फिल होता है, तो फोर एफ और फाइव डी की गंदी शील्डिंग, पुअर शील्डिंग की वजह से आपका जो न्यूक्लियस और आउटरमोस्ट इलेक्ट्रॉन का अट्रैक्शन बढ़ जाता है, उसकी वजह से आपको आयोनाइजेशन एनर्जी ज्यादा लगानी पड़ती है इन केस ऑफ थैलियम। तो ऑर्डर ध्यान रख लो, बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्डर है, बोरोन, फिर thallium, then gallium, then aluminium और इंडियम का सबसे कम होता है, ठीक है, इंडियम का सबसे कम होता है। तो ये ऑर्डर है, ये पूछा जाता है एग्जाम में, तो ये याद होना चाहिए। चलते हैं नेक्स्ट पे, नेक्स्ट चलते हैं कार्बन फैमिली पे। तो कार्बन फैमिली मतलब ग्रुप फोर्टीन एलिमेंट्स, तो होना क्या चाहिए था, हमको पता है कि down the group, down the group क्या होता है, आयोनाइजेशन एनर्जी डिक्रीज होती है, तो कार्बन सबसे ज्यादा, फिर सिलिकॉन, फिर जर्मेनियम भी ठीक है यहाँ तक। एक्सेप्शन किसमें, पीबी का ज्यादा है, मतलब लेड का ज्यादा है टिन से, ठीक है, एसएन का कम है, क्यों कम है यहाँ पर, तो आपका पीबी का ज्यादा होगा एसएन से, क्योंकि यहाँ पे पुअर फोर एफ शील्डिंग है, ठीक है, वापस वही रीजन है जो हमने सेम रीजन यहाँ पे देखा था थैलियम के केस में, तो यहाँ पे भी सेम रीजन है, जो आपका पीबी है उसमें पुअर फोर एफ शील्डिंग होगी, शील्डिंग पुअर शील्डिंग की वजह से अट्रैक्शन बढ़ेगा, अट्रैक्शन बढ़ेगा तो हमको ज्यादा एनर्जी लगानी पड़ेगी, तो ये भी पक्का से याद रखना। Carbon silicon germanium, then PB होगा, देन टिन होगा, ठीक है, देन पहले लेड होगा फिर टिन होगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखते हैं एटॉमिक रेडियस। तो एटॉमिक रेडियस हमको पता है डाउन द ग्रुप इंक्रीज होता है, ठीक है, डाउन द ग्रुप वहां इंक्रीज होता है, मतलब आउटरमोस्ट इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस का डिस्टेंस होगा बढ़ेगा, वेरी इंपॉर्टेंट। तो यहाँ पे देख लो बोरोन, फिर एल्यूमिनियम, फिर गैलियम का ज्यादा होना चाहिए था, बट एल्यूमिनियम का ज्यादा होता है गैलियम से, तो ये एक एक्सेप्शन, एक एक्सेप्शन है आपका। फिर इंडियम का ज्यादा, फिर थैलियम से, तो ये तो नॉर्मल है, ठीक है, ये तो नॉर्मल है। तो ये इसका रीजन क्या है, तो आपका ऑर्डर क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑर्डर क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑर्डर लिखा हुआ है यहाँ पर, boron then gallium then aluminium को ज्यादा होता है, देन इंडियम देन थैलियम। तो यहाँ पे करेक्ट रीजन क्या होगा इसका, because of poor three D shielding, ठीक है, थ्री डी शील्डिंग, यहाँ पे थ्री डी इलेक्ट्रॉन्स फिल हो जाते हैं, गैलियम में आपके थ्री डी इलेक्ट्रॉन्स फिल हो जाएंगे, थ्री डी इलेक्ट्रॉन की पुअर शील्डिंग की वजह से इलेक्ट्रॉन आउटरमोस्ट इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस का अट्रैक्शन बढ़ जाएगा, उसकी वजह से आपको गैलियम का जो गैलियम का जो एटॉमिक रेडियस है वो क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, और आयोनाइजेशन एंथैल्पी क्या होती है, इसकी इंक्रीज हो जाती है, जो हमने देखा था, ठीक है। अभी हमने देखा था ना आयोनाइजेशन एंथैल्पी क्या होती है, इसकी इंक्रीज हो जाती है बिकॉज एटॉमिक रेडियस डिक्रीजेस। तो ये भी आपको बताना चाहिए, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखते हैं डी ब्लॉक एलिमेंट्स। डी ब्लॉक एलिमेंट्स में हमको पता है नीचे आते क्या होगा, आपका साइज बढ़ना चाहिए, बट क्या होता है, टाइटेनियम, जिरकोनियम और हाफनियम का ऑलमोस्ट सेम हो जाता है, ठीक है। जिरकोनियम और हाफनियम का ऑलमोस्ट सेम हो जाता है because of lanthanide contraction. Lanthanide contraction मतलब जो आपका फोर एफ फिलिंग, फोर एफ की पुअर शील्डिंग की वजह से, ठीक है, due to poor shielding of four F, उसको बोलते हैं लेंथेनॉइड कॉन्ट्रैक्शन। उसकी वजह से क्या हो जाएगा, आपकी जो साइज होगा वो इंक्रीज होना चाहिए था, वहां पे इंक्रीज होना चाहिए था, बट ऑलमोस्ट क्या होता है, सेम हो जाता है। जिरकोनियम 160 और हाफनियम 159 पिकोमीटर। तो ये आपको याद होना चाहिए, डेटा भी याद होना चाहिए और आपको ट्रेंड पता होना चाहिए। टाइटेनियम का सबसे सबसे कम, देन जिरकोनियम और हाफनियम ऑलमोस्ट सेम। नेक्स्ट देखते हैं हम first ionization energy third three D series की, ठीक है। आप, आपको फर्स्ट आयोनाइजेशन एनर्जी पढ़नी है, सिर्फ सेकंड और थर्ड का आपको ऑर्डर पता नहीं होगा तो भी चलेगा। थर्ड सीरीज में आपको फर्स्ट आयोनाइजेशन एनर्जी का ऑर्डर पता होना चाहिए। तो होना क्या चाहिए था, लेफ्ट राइट इंक्रीज होना चाहिए था। तो देखो स्कैंडियम का कम है, फिर टाइटेनियम का ज्यादा है, फिर वेनेडियम का क्या होना चाहिए, वेनेडियम का ज्यादा होना चाहिए था, पर वेनेडियम का डिक्रीज आ रहा है, फिर क्रोमियम का ज्यादा है, मैंगनीज का ज्यादा है, एफी का ज्यादा है, फिर कोबाल्ट का कम हो गया, फिर निकल का भी कम हो गया, फिर कॉपर का ज्यादा और जिंक का ज्यादा है। तो तीन जगह एक्सेप्शन है, वेरी इंपॉर्टेंट। डिक्रीमेंट आ रहा है तीन जगह, आपको पता होना चाहिए डिक्रीमेंट कहाँ का आ रहा है। एक तो वेनेडियम पे आ रहा है डिक्रीमेंट, वेनेडियम कम हो गया है बट ज्यादा होना चाहिए था। फिर कोबाल्ट पे आ रहा है डिक्रीमेंट, कोबाल्ट का ज्यादा होना चाहिए था पर कम हो गया है। देन निकल पे आ रहा है डिक्रीमेंट। तो तीन चीजें पता होनी चाहिए, V, V C O N I, V C O N I, तो वेनेडियम कोबाल्ट एन आई, ठीक है, वेनेडियम कोबाल्ट और एन आई पे डिक्रीमेंट आता है किसमें, first ionization energy three D series. तो रीजन क्या है यहाँ पर, वेरी इंपॉर्टेंट रीजन भी आपको पता होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर एक्सचेंज एनर्जी रिलीज हो जाती है। एक्सचेंज एनर्जी रिलीज होने की वजह से जितनी हम आयोनाइजेशन एनर्जी देते हैं ना उससे कम ही यूज होती है, ठीक है, जितनी हम आयोनाइजेशन एनर्जी देते हैं उससे कम यूज होती है, क्योंकि वहां पे एक्सचेंज एनर्जी रिलीज हो रही है। That's why the ionization energy of these three elements, of these three elements decreases because of exchange energy release. उसकी वजह से स्टेबिलिटी आ जाती है सिस्टम में, ठीक है, उसकी वजह से स्टेबिलिटी आ जाती है सिस्टम में, वेरी इंपॉर्टेंट है ये भी। नेक्स्ट आते हैं इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी। तो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी आपको पता होना चाहिए कि डाउन द ग्रुप हमारा डिक्रीज होता है, तो हमारा ऑर्डर क्या होना चाहिए था, हमारा ऑक्सीजन सबसे ज्यादा होनी चाहिए थी, बट ऑक्सीजन सबसे कम होती है। सल्फर, फिर सेलेनियम, फिर टेलेरियम, फिर पोलोनियम। तो सल्फर सबसे ज्यादा, फिर डाउन द ग्रुप डिक्रीज होगा तो सेलेनियम की कम, फिर टेलेरियम की कम, फिर पोलोनियम की कम। तो ऑक्सीजन की कम क्यों होती है, बिकॉज ऑक्सीजन में क्या है, हम इलेक्ट्रॉन ऐड करेंगे, हम एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन ऐड करेंगे ना यहाँ पर, हम एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन ऐड करेंगे यहाँ पर, बट इसका साइज क्या है, कम है। इसका साइज कम होने की वजह से यहाँ पर इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन रिपल्शन होगा, जो इनकमिंग इलेक्ट्रॉन होगा उसको क्या मिलेगा, रिपल्शन मिलेगा, उसकी वजह से वहां पर इजीली इलेक्ट्रॉन ऐड नहीं होता, इसलिए वहां पर इजीली इलेक्ट्रॉन ऐड नहीं होता। Due to which, due to which जो ऑर्डर होता है, ऑर्डर होना चाहिए था ऑक्सीजन सबसे ज्यादा, बट ऑर्डर ध्यान से देख लो, सल्फर की ज्यादा, फिर सेलेनियम की, फिर टेलेरियम की, फिर पोलोनियम की, फिर ऑक्सीजन की सबसे कम, ठीक है, ऑक्सीजन की सबसे कम होती है। तो ये आपको पता होना चाहिए, पूछा जाता है electronegativity order of oxygen family. Next देखते हैं हम हेलोजन फैमिली। तो हेलोजन फैमिली में होना क्या था, फ्लोरीन की सबसे ज्यादा होनी चाहिए थी, बट वही वहां पे वही रीजन है कि फ्लोरीन का साइज क्या होता है, कम होता है। फ्लोरीन का साइज कम होगा तो वहां पे इलेक्ट्रॉन जब एंटर, एंटर करेगा ना तो उसको रिपल्शन फील होगा, ठीक है, उसको रिपल्शन फील होगा क्योंकि वहां पर इंटर इलेक्ट्रॉन रिपल्शन होगा। क्या होगा, इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्शन होगा, due to which, due to which आपका फ्लोरीन का जो इलेक्ट्रॉन एंथैल्पी होगी वो कम हो जाएगी, किससे, सीएल से। यहाँ पे लास्ट में जाएगा फ्लोरीन, फ्लोरीन की सिर्फ सीएल से कम होगी, ब्रोमीन, ब्रोमीन और आयोडीन से ज्यादा ही होगी, ठीक है, फ्लोरीन की सीएल से ही कम होगी बट ब्रोमीन और आयोडीन से ज्यादा होगी, तो आपका ऑर्डर क्या हो जाएगा, chlorine, chlorine, then fluorine, then bromine और देन आयोडीन। Very important.
चलते देखो इनर्ट गैस पे, तो इनर्ट गैस में हमको पता है कि इनर्ट गैस में हम इजीली इलेक्ट्रॉन ऐड नहीं कर सकते, हमको एनर्जी देनी पड़ेगी। इन केसेस में क्या था, इन केसेस में नेगेटिव थी इन दोनों के लिए, ठीक है, इन दोनों के लिए नेगेटिव, जैसे इलेक्ट्रॉन ऐड करेंगे तो एनर्जी रिलीज होती है, बट इनर्ट गैस के केस में हमको एनर्जी देनी पड़ेगी, मतलब डेल जो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी होगी ना आपकी वो पॉजिटिव होगी, मतलब हमको सप्लाई एनर्जी करनी पड़ेगी, ठीक है, we have to supply the energy to remove the electron, वो तो समझ आ गया। बट होना क्या चाहिए था, डाउन द ग्रुप डिक्रीज होना चाहिए था, मतलब हीलियम की सबसे ज्यादा होनी चाहिए थी, बट हीलियम की सबसे कम है, मतलब हीलियम में सबसे आपको कम एनर्जी देनी पड़ेगी टू ऐड द इलेक्ट्रॉन, आपको इलेक्ट्रॉन ऐड करने की सबसे कम एनर्जी देनी पड़ेगी हीलियम के लिए, नियॉन की सबसे ज्यादा, फिर आर्गन की कम होगी, और आर्गन और क्रिप्टन की सेम होती है ऑलमोस्ट, फिर जिनॉन की डाउन द ग्रुप डिक्रीज होगा, फिर रेनॉन की, ठीक है। हीलियम की सबसे कम क्यों है, क्योंकि हीलियम का स्मॉल साइज है, वेरी इंपॉर्टेंट, हीलियम का साइज स्मॉल है, तो जैसे आप इलेक्ट्रॉन ऐड करोगे ना तो न्यूक्लियस जो होगा ना वो अट्रैक्ट कर लेगा इलेक्ट्रॉन को, तो nucleus attract the extra electron, इसलिए वहां पर आपको एनर्जी कम देनी पड़ेगी because of small size of helium, due to which the nuclear nucleus attack attract nucleus attract electron easily, ठीक है, nucleus attract extra electron easily. तो आपका ऑर्डर पता होना चाहिए, नियॉन सबसे ज्यादा होती है और हीलियम सबसे कम होती है। जिस एक्सट्रीम भी याद रखोगे तो भी चल जाएगा, ठीक है, एक्सट्रीम भी याद रखोगे तो भी चल जाएगा, नियॉन की सबसे ज्यादा और हीलियम की सबसे कम। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी की बात कर लेते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी की बात कर लेते हैं हम। तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी में आपको क्या पता होना चाहिए, इलेक्ट्रॉन एफिनिटी उल्टी होती है किसकी, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी की साइन में। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी मतलब कितना इजीली इलेक्ट्रॉन ऐड हो रहा है। तो हमको पता है, अगर हम मान लेते हैं कि हमारा del H electron gain enthalpy negative है, मतलब यहाँ पे इलेक्ट्रॉन इजीली ऐड हो रहा है, मतलब इजीली इलेक्ट्रॉन ऐड हो रहा है इसलिए नेगेटिव हुआ, मतलब एनर्जी रिलीज हो रही है, मतलब स्टेबिलिटी आ रही है। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन इजीली ऐड हो रहा है, मतलब इलेक्ट्रॉन एफिनिटी ज्यादा है, तो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी यहाँ पॉजिटिव होगी, वेरी इंपॉर्टेंट। अगर बात करते हैं हमको इलेक्ट्रॉन डालने के लिए, ठीक है, इलेक्ट्रॉन डालने के लिए हमको एनर्जी देनी पड़ रही है, मतलब वहां पे डेल एच ई जी जो इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी वो पॉजिटिव है आपकी, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी पॉजिटिव है, तो उस केस में क्योंकि वो जो हमारा एटम है वो इलेक्ट्रॉन नहीं लेना चाहता, वो इलेक्ट्रॉन नहीं लेना चाहता, तो उसकी एफिनिटी क्या हो गई, कम हो गई। That's why electron affinity is negative in this case, electron affinity is negative in this case and del H E G is positive. तो अगर नेगेटिव होगा तो ये पॉजिटिव होगा, अगर ये पॉजिटिव होगा तो ये नेगेटिव होगा, दोनों एक दूसरे के अपोजिट होंगे साइन में। अब बात कर लेते हैं नॉन मेटलिक ऑक्साइड। तो नॉन मेटलिक ऑक्साइड हमेशा एसिडिक होते हैं, ये पता होना चाहिए आपको। तो बस देख लो कि कौन, अगर नॉन मेटल दे रखा है, C L two O seven दे रखा है, तो आपको क्या होगा, वो C L two O seven क्या है आपका नॉन मेटलिक ऑक्साइड, तो क्या होगा, एसिडिक होगा, ठीक है। नॉन मेटलिक ऑक्साइड तो आपका एसिडिक होगा। अगर बेसिक ऑक्साइड दे रखा है, अगर मेटलिक ऑक्साइड दे रखा है, मान लेते हैं एन ए टू ओ दे रखा है तो वो बेसिक होगा, ठीक है। एन ए टू ओ दे रखा है तो आपका बेसिक होगा। एक तो आप इसे देख सकते हो, non metallic oxide acidic, metallic oxide basic. आप इसे देख सकते हो, अगर, अगर एक ही मेटल के, एक ही मेटल के ऑक्साइड से तो आप कैसे पता लगाओगे, तो जो हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में है, ठीक है, जो मेटल का ऑक्साइड हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में है वो एसिडिक होगा, जो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट में है वो बेसिक होगा, ठीक है, जो लोअर ऑक्सीडेशन स्टेट में है वो बेसिक होगा, हायर ऑक्सीडेशन स्टेट में एसिडिक होगा। तीन न्यूट्रल ऑक्साइड इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए, तीन न्यूट्रल ऑक्साइड इंपॉर्टेंट आपको पता होना चाहिए, N two O laughing gas, N O nitrogen monoxide और कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है, ये तीनों आपको पता होना चाहिए न्यूट्रल ऑक्साइड्स होते हैं। चलते हैं आगे। इन पी ब्लॉक एलिमेंट हमको पता है down the group, very important inert pair effect, down the group less than two oxygen state become more stable, क्योंकि वहां पे क्या होता है, फोर एफ शील्डिंग की वजह से, फोर एफ की पुअर शील्डिंग की वजह से वहां पे जो है अट्रैक्शन बढ़ जाएगा, अट्रैक्शन बढ़ जाएगा, इसकी वजह से वहां पर जो एस के इलेक्ट्रॉन है वो इजीली नहीं निकाल पाते, एस के इलेक्ट्रॉन इजीली नहीं निकाल पाते, सिर्फ किसके निकाल पाते हैं हम, पी के निकाल पाते हैं, ठीक है, सिर्फ पी के निकाल पाते हैं। तो वहां पर इसको बोलते हैं इनर्ट पेयर इफेक्ट। तो down the group less than two oxygen state become more stable, तो only apply to last element, very important. ये बहुत बच्चों को कंफ्यूजन होता है कि ये लास्ट के तीन एलिमेंट्स पे लगता है, नहीं, सिर्फ लास्ट एलिमेंट पे लगता है ऑफ द ग्रुप, ठीक है, only apply to the last element of the group. ध्यान से देख लो, हमारा थैलियम का होना चाहिए प्लस थ्री, क्योंकि क्या है, किस फैमिली से, बोरोन फैमिली से, ठीक है, थैलियम का होना चाहिए plus three, but thallium plus one ज्यादा स्टेबल होता है because of inert pair effect. Thallium plus one is become is more stable than thallium plus three. Similarly Pb plus two, carbon family Pb plus two is become is more stable than Pb plus four, इसलिए पीबी आई फोर एग्जिस्ट नहीं करता, ठीक है, इसलिए पीबी आई फोर एग्जिस्ट नहीं करता क्योंकि पीबी प्लस फोर जो है लेस स्टेबल है। Similarly B I three plus, bismuth plus three more stable होता है than bismuth plus five, nitrogen family bismuth plus three is more stable than bismuth plus five. ये पता होना चाहिए तीनों के तीनों, वेरी इंपॉर्टेंट। चलते हैं आगे, नाउ नेक्स्ट देख लेते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का Exceptions. तो डाउन द ग्रुप हमको पता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज होती है, अलॉन्ग द पीरियड इंक्रीज होती है। तो थर्टीन ग्रुप में क्या होना चाहिए था, boron, aluminium, gallium, indium, thallium decrease होनी चाहिए डाउन द ग्रुप. होता क्या है, बोरोन सबसे ज्यादा, फिर थैलियम का आता है डायरेक्ट, थैलियम का, तो बोरोन के बाद आपका थैलियम आएगा, वेरी इंपॉर्टेंट, फिर गैलियम आएगा, फिर इंडियम आएगा, बोरोन के बाद थैलियम, फिर इंडियम, फिर गैलियम और फिर aluminium. Boron, thallium, indium, gallium और एल्यूमिनियम सबसे लास्ट में आएगा। अभी थैलियम आप बोलोगे क्यों आया पहले, क्योंकि यहाँ पे फोर एफ की पोर शील्डिंग हो रही है, फोर एफ की पोर शील्डिंग की वजह से न्यूक्लियस और आउटरमोस्ट इलेक्ट्रॉन बढ़ जाएगा, तो वहां पे क्या हो जाएगा, tendency to attract the outermost, tendency to attract the shared pair of electrons increases, क्योंकि साइज छोटा होगा, साइज छोटा होने की वजह से tendency to attract the shared pair of electrons toward itself increase हो जाएगी। तो आपकी बोरोन के बाद थैलियम, थोलियम होती है, फिर इंडियम, फिर गैलियम और फिर एल्यूमिनियम। गैलियम के सबसे, गैलियम की ज्यादा क्यों हो गई, गैलियम में भी साइज छोटा हो गया, क्यों, क्योंकि यहाँ पे थ्री डी की पुअर शील्डिंग होती है, ठीक है। अब आप बोलोगे एल्यूमिनियम की ज्यादा होनी चाहिए, बट गैलियम की ज्यादा होती है, क्यों, क्योंकि यहाँ पर थ्री डी पुअर शील्डिंग होती है, दैट्स वाई साइज डिक्रीज हो जाता है। सिमिलरली फोर्टीन ग्रुप में आप देख लो, कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, टिन और लेड होना चाहिए, डाउन द ग्रुप डिक्रीज होना चाहिए, पर होता क्या है, कार्बन के बाद आपका डायरेक्ट पीबी आएगा, ठीक है, कार्बन के बाद आपका डायरेक्ट पीबी आएगा, same liaison that is poor four F four shielding, तो कार्बन के बाद पीबी, देन सिलिकॉन, जर्मेनियम और टिन का तीनों का सेम होता है, ठीक है, सिलिकॉन, जर्मेनियम और टिन का तीनों का सेम होता है, ठीक है, तीनों का सेम होता है, carbon then lead then silicon, germanium और टिन का तीनों का सेम होता है, तो यही पता होना चाहिए। चलते नेक्स्ट पे, now melting point, melting point very important है। बोरोन फैमिली के अगर मेल्टिंग पॉइंट देखें तो बोरोन, एल्यूमिनियम, ये तो ठीक है, बोरोन, एल्यूमिनियम, गैलियम सबसे कम होता है, गैलियम क्योंकि गैलियम लिक्विड होता है रूम टेम्परेचर पर, ठीक है, लिक्विड होता है इसलिए आपका मेल्टिंग पॉइंट होगा गैलियम सबसे कम होगा, तो बोरोन, एल्यूमिनियम, थैलियम, इंडियम और गैलियम सबसे कम, तो याद होना चाहिए गैलियम लास्ट में आता है। कार्बन फैमिली में अगर देखें हम तो कार्बन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, पीबी का ज्यादा होता है टिन से, ठीक है, पीबी का ज्यादा होता है टिन से, ये भी पता होना चाहिए, मतलब लेड ज्यादा टिन से। सिमिलरली नाइट्रोजन फैमिली में अगर बात करें तो वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपको पूछा जा सकता है क्योंकि यहाँ पे बहुत ही ज्यादा एक्सेप्शन है। नाइट्रोजन को पता है गैस है, नाइट्रोजन को पता है गैस है, दैट्स वाई इसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम होता है क्योंकि गैस में एग्जिस्ट करती है, एन टू फॉर्म में एग्जिस्ट करती है। ये पी फोर एग्जिस्ट करता है, पी फोर सॉलिड, इसलिए इसका ज्यादा है। सिमिलरली जो आर्सेनिक है ना, आपका स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग होती है, ठीक है, आर्सेनिक में स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग होती है इसलिए आर्सेनिक सबसे ज्यादा।
फिर एंटीमनी, फिर बिस्मिथ, फिर phosphorus and then nitrogen. Nitrogen सबसे कम और आर्सेनिक सबसे ज्यादा, तो ऐसे याद रखोगे, एक्सट्रीम याद रखोगे तो आपका जो ऑप्शन एलिमिनेशन में इजीली हेल्प हो जाएगी, ठीक है, ऑप्शन एलिमिनेशन में आपकी इजीली हेल्प हो जाएगी। नेक्स्ट देखते हैं हम ग्रुप 17 एलिमेंट्स। तो देखो ग्रुप 17 एलिमेंट्स मतलब हमारे हेलोजन्स। तो मेल्टिंग पॉइंट हमारा क्या होता है, H I, H F, H B R, H C L. H I क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या होगा, ज्यादा हाइट बॉन्डिंग होती है बहुत अच्छी होती है, इसलिए मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होता है। देन एच एफ होगा, then H B R and then H C L. अगर हम बॉइलिंग पॉइंट की बात करें, बॉइलिंग पॉइंट हम किसके लिए देखते हैं, लिक्विड्स के लिए देखते हैं। एच एफ में यहाँ पर ज्यादा होगा एच आई से, वेरी इंपॉर्टेंट। ये वाला तो एच बी आर ही होगा, ठीक है, ये वाला तो एच बी आर होगा और एच सी एल ये तो सेम ही है, यहाँ पे भी सेम है, यहाँ पे भी सेम है। यहाँ पे एच एफ इधर आ जाएगा और एच आई इधर चल जाएगा। क्यों आ जाएगा इधर? क्योंकि हम बॉइलिंग पॉइंट देखते हैं लिक्विड के लिए। तो लिक्विड केस में, लिक्विड केस में यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी एच एफ के केस में। हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से जो बॉन्डिंग होगी वो बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाएगी, क्योंकि हमारा हाइड्रोजन बॉन्डिंग इंटरमोलिकुलर फोर्स बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। तो हाइड्रोजन बॉन्ड एच एफ का बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा, then H I, then H B R, then H C L. तो ये पता होनी चाहिए आपको, वेरी इंपॉर्टेंट, नोट डाउन कर लेना। चलते हैं नेक्स्ट पे, non axis bond dissociation enthalpy. तो बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी मतलब कितनी हमको एनर्जी देनी पड़ रही है, कितनी हमको एनर्जी देनी पड़ रही है उस बॉन्ड को डिसोसिएट करने के लिए, बॉन्ड को तोड़ने के लिए। तो ग्रुप 15 में देख लो, सबसे ज़्यादा एन एच थ्री में होगी, क्योंकि एन एच थ्री में आप, आपका हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी, then P H three, then A S three, then S B S three. तो ये नॉर्मल है, ठीक है, नॉर्मल है। सिमिलरली बेसिसिटी भी क्या होगा, बेसिसिटी क्योंकि आपको हमको पता है कि जो नाइट्रोजन उसका साइज छोटा है, तो वहाँ पे लोन पेयर्स होंगे वो इजीली क्या होंगे, अवेलेबल होंगे और इजीली क्या कर सकता है, डोनेट कर सकता है। जितना ज़्यादा इजीली डोनेट कर सकता है लोन पेयर्स को, जितना ज़्यादा लोन पेयर्स को इजीली डोनेट कर सकता है उतना ज़्यादा बेसिक हो जाएगा वो। तो एन एच सबसे ज़्यादा basic, then P H three, then arsenic, then antimony और देन बिस्मिथ। तो ये सेम सिंपल ऑर्डर है। डाउन द ग्रुप क्या हो रहा है, आपकी बेसिसिटी डिक्रीज हो रही है, तो ये आपको याद करने की जरूरत नहीं है। सिंपल क्या है, डाउन द ग्रुप हमको पता है बेसिसिटी डिक्रीज होती है। सिमिलरली ग्रुप 17 एलिमेंट्स देखो, ग्रुप 17 एलिमेंट्स देखो तो ग्रुप 17 एलिमेंट्स में बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी होनी चाहिए थी हमारी एफ टू की ज़्यादा होनी चाहिए थी, क्योंकि हमको पता है डाउन द ग्रुप साइज बढ़ेगा, साइज बढ़ेगा तो बॉन्ड लेंथ बढ़ेगी, बॉन्ड लेंथ बढ़ेगी तो हमको एनर्जी कम देनी पड़ेगी उसको तोड़ने के लिए, यही होता है। तो होना क्या चाहिए था, एफ टू की ज़्यादा होनी चाहिए थी, बट होता क्या है, सी एल टू की ज़्यादा, फिर बी आर टू की, और बी आर टू के बाद आपका एफ टू आता है। सी एल टू की ज़्यादा, फिर बी आर टू, फिर बी आर टू के बाद आपका एफ टू आता है, देन आई टू आता है। तो एफ टू की कम क्यों होती है, क्योंकि यहाँ पर इंटर इलेक्ट्रॉन रिपल्शन की वजह से बॉन्ड इजीली टूट जाता है, ठीक है। एफ एफ बॉन्ड, जो एफ एफ बॉन्ड होता है हमारा, एफ एफ बॉन्ड होता है हमारा, वो इजीली टूट जाता है because of inter electronic repulsion. Inter electronic repulsion की वजह से बॉन्ड टूट जाएगा। तो आपके याद रखना ये वाला जो बॉन्ड एंथैल्पी का ऑर्डर है वो क्या होता है, C L two, then B R two, then F two आता है थर्ड पे, देन आई टू आता है। नेक्स्ट देखते हैं हम बॉइलिंग पॉइंट। अगर हम देखें हमारा फिफ्टींथ ग्रुप में, तो हमारा बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा बिस्मथ का होता है B I H three, then S B H three, then N H three. Very important, N H three third पे आता है, ठीक है। एन एच थ्री थर्ड पे क्यों आएगा, क्योंकि यहाँ पे एन एच थ्री में हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, ठीक है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, this five N H three यहाँ पे थर्ड पे आएगा, then arsenic, then phosphorus, phosphorus last में आएगा। पी एच थ्री का बॉइलिंग पॉइंट सबसे कम होता है, ठीक है। बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर पूछे जाते हैं तो आपको पता होनी चाहिए, सबसे ज्यादा बी एच थ्री का और थर्ड पे आएगा एन एच थ्री। सिमिलरली अगर बात करें सिक्सटीन ग्रुप में, सिक्सटीन ग्रुप मतलब ऑक्सीजन फैमिली में, तो बॉइलिंग पॉइंट यहाँ पे एच टू का ही ज्यादा होता है हमेशा, क्योंकि यहाँ पे एच टू में हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, एकदम इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग होती है, इसलिए बॉइलिंग पॉइंट ज्यादा होता है। Then H two T, then H two S C, then H two S सबसे कम होता है क्योंकि यहाँ पे गैस होता है, ठीक है, ये गैस होता है इसलिए सबसे कम होता है एच टू एस का। सिमिलरली मेल्टिंग पॉइंट में भी सेम ही होगा, H two O, H two T मतलब टेलरियम और सेलेनियम, और then H two S. H two S सबसे कम होगा क्यों? क्योंकि यहाँ पे सल्फर है, ठीक है। सल्फर जो है एच टू एस जो है गैस है और एच टू ओ जो है आपका लिक्विड है। That's why the boiling and melting point order are like this. चलते नेक्स्ट पे। Now next is very last important point, that is back bonding. Back bonding मतलब जो हमारा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है वो इलेक्ट्रॉन्स क्या देगा, उसके बोरॉन के एम्प्टी ऑर्बिटल में दे देगा। तो किसमें अच्छी बॉन्डिंग होगी, किसमें अच्छी बैक बॉन्डिंग होगी, जिसमें दोनों के जो साइज होंगे वो कंपेरेबल होंगे, जिसमें दोनों के साइज ऑलमोस्ट सेम होंगे, जिससे कि जो ओवरलैपिंग होगी वो इफेक्टिव होनी चाहिए। जो ओवरलैपिंग होगी वो इफेक्टिव होगी। तो बी एफ थ्री केस में क्योंकि दोनों के ऑर्बिटल का सेम साइज है, दोनों के ऑर्बिटल का ऑलमोस्ट सेम साइज है, कंपेरेबल साइज है, due to which B F three में बैक बॉन्डिंग अच्छी होगी। मतलब एफ जो है वो अपने लोन पेयर जो है वो बोरोन के किसमें दे देगा, वैकेंट ऑर्बिटल में डाल देगा इजीली। तो सबसे अच्छी बैक बॉन्डिंग कहाँ पे होगी, सबसे अच्छी बैक बॉन्डिंग बी एफ थ्री में, देन बी सी एल थ्री में, देन बी बी आर थ्री में, देन बी बी आर थ्री में and then B R B I three में, ठीक है, देन बी आई थ्री में। तो that is the order of back bonding. ये भी आपको पता होना चाहिए, इसमें कोई एक्सेप्शन नहीं है, बट आपको पता होना चाहिए कि बी एफ थ्री में सबसे अच्छी बैक बॉन्डिंग होती है because of comparable size and due to which it results in effective overlapping. So with this, so with this मैंने आपको पूरे के पूरे Exceptions करवा दिए हैं, सारे के Important Trends करवा दिए हैं। इससे बाहर आपको कोई भी एक्सेप्शन नहीं आएगा। अगर आपने इतने एक्सेप्शन देख लिए और इस तरह दिमाग में डाल लिया कि रीजन क्या क्या होता है, तो आपके 30 मार्क्स Inorganic Chemistry में पक्के हैं, ठीक है। सो आई होप ये वीडियो आपको बहुत यूजफुल हुई होगी। If you are new to my channel please subscribe to my channel, क्योंकि यहाँ पे आपको नीट का कंटेंट फ्री मिल रहा है। इसी तरह नीट के एग्जाम तक आपकी बहुत सारी वीडियोस आने वाली है। So stay tuned and keep studying. मेरी सारी गुड विशेस आपके साथ हैं, ठीक है। आपका पेपर अच्छा ही होगा। जस्ट इन लास्ट के डेज में, ठीक है, इन लास्ट के डेज में आप जितना पढ़ सकते हो उतना पढ़ लो, ठीक है। इन लास्ट के डेज में पढ़ लिया तो बाद में रिग्रेट नहीं होगा और आप अच्छे से नीट को क्लियर करोगे। मैं आपको जल्द मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.